हेलो हेलो डियर स्टूडेंट्स, अभी हम कर रहे हैं RS Aggarwal जी की 9th Class Math की बुक है। एक्सरसाइज है seven B, lines and angles chapter का नाम है और इस एक्सरसाइज का कर रहे हैं हम क्वेश्चन नंबर नाइन। क्वेश्चन नंबर नाइन में क्या है वो जरा ध्यान से देखिए, समझिए। टू एडजेसेंट Angles है और वो एक स्ट्रेट लाइन के ऊपर है। ये स्ट्रेट लाइन हुई और मैंने ये रे ड्रॉ कर दी, ठीक है। एक एंगल ये हो गया और एक एंगल ये हो गया, ये दोनों एडजेसेंट है। एडजेसेंट एंगल वो एंगल होते हैं जिनके अंदर, जिन दो एंगलों के अंदर एक आर्म तो कॉमन होती है जो कि ये वाली है, और ब-, जो दो आर्म है बच गई वो इस आर्म के अगल बगल होगी, एक लेफ्ट हैंड साइड में होगी तो एक राइट हैंड साइड में होगी। इन दोनों का ही वर्टेक्स है वो कॉमन होगा जो कि ये वाला है, ठीक है, जिस पर कि ये एंगल बना है। तो फिर हम इसको मान लेते हैं फाइव एक्स और ये फोर एक्स। क्लियर है? बड़े वाले एंगल को हमने फाइव एक्स माना, छोटे वाले एंगल को फोर एक्स माना, और अपनी सहूलियत के लिए हम एंगल वन और एंगल टू भी लिख लेते हैं। तो दो एडजेसेंट एंगल दे रखे हैं स्ट्रेट लाइन के ऊपर और उनकी रेशियो फाइव रेशियो फोर है। Find the measure of each of these angles. अब आपको इन दोनों एंगलों की मेजरमेंट है वो पता करनी है कि ये दोनों Angles कितने कितने डिग्री के हैं। बात क्लियर हुई? ओके, तो फिर सॉल्यूशन करते हैं। और जो ये हमने फाइव एक्स फोर एक्स माना है इसके लिए भी हम स्टेटमेंट लिखेंगे। Let the given angles are, एक फाइव एक्स हो गया और एक फोर एक्स हो गया, ठीक है, ये हो गया। इसके बाद क्योंकि ये दोनों एडजेसेंट है और स्ट्रेट लाइन के ऊपर बने हुए हैं, इसलिए इन दोनों का जोड़ 180 डिग्री होगा। यहां पर मैंने लिया ए, ये लिखा ओ, ये लिखा बी, बिकॉज अपनी तरफ से मैंने लिया है A O B, because A O B is a straight line, ठीक है, स्ट्रेट लाइन है। तो फिर फाइव एक्स और फोर एक्स का जोड़ होगा वो 180 डिग्री होगा। कारण इसका लीनियर पेयर, अब दो एंगल है इसलिए मैंने पेयर लिखा, दो से ज़्यादा एंगल होते हैं अगर इस स्ट्रेट लाइन के ऊपर तो मैं यहाँ पर Angles लिखता।
ठीक, पेयर मतलब दो, दोनों को जोड़ें तो हमें मिलता है nine x is equal to one hundred eighty. इसकी जगह पर ये आया, इक्वल की जगह पर इक्वल, वन एट्टी की जगह पर वन एट्टी आया। अब नाइन मल्टीप्लाई में है जो कि इक्वल के दूसरी तरफ जाएगा तो फिर डिवाइड में आ जाएगा, तो वन एट्टी बाई में आपको मिलता है नाइन। नाइन से वन एट्टी को डिवाइड करें तो nine one is nine two jar eighteen, zero बचा, ये जीरो पर डिवाइड होता है, तो x की वैल्यू आपको ट्वेंटी मिलती है। हेंस रिक्वायर्ड जो आपसे एंगल पूछे गए हैं वो है रिक्वायर्ड Angles आर, एक था फाइव एक्स मतलब फाइव मल्टीप्लाई ट्वेंटी, तो ये हंड्रेड डिग्री हुआ, ठीक। और दूसरा है फोर एक्स, तो four multiply twenty is equal to one sorry is equal to eighteen degree, eighty degree, sorry again sorry eighty degree, ठीक है। तो ये दो एंगल हो गए, इन दोनों को जोड़े अगर आप तो फिर चेक करना चाहें तो दो चेक है इसके अंदर, एक दोनों को जोड़े तो 180 आना चाहिए जो कि आ रहा है, 100 और 80 को जोड़ा 180 आया। दूसरा चेक है इनकी रेशियो फाइव रेशियो फोर आनी चाहिए, तो रेशियो निकालने के लिए 100 बाई एट्टी निकाला, जीरो से जीरो कट हो गई, टू फोर जार टू फाइव जार, तो यहाँ मिला आपको फाइव बाई फोर मतलब फाइव रेशियो फोर। बात क्लियर हुई? तो दोनों के दोनों जो चेक हैं हमने कर लिए और हमारा आंसर बिल्कुल ठीक है। इसमें हमें आंसर देखने की जरूरत नहीं है। इस प्रकार से आप चेक कर सकते हैं जब कभी टेस्ट हो, डिफरेंट टाइप के क्वेश्चंस हो। बच्चों मैं आपसे ये बात कहना चाहूँगा कि आप ना केवल ये वाले क्वेश्चंस करें बल्कि ज़्यादा से ज़्यादा प्रैक्टिस कीजिए, इनको रेफरेंस के तरीके से लीजिए और बुक्स के क्वेश्चंस भी सॉल्व कीजिए, क्योंकि यही क्वेश्चंस नहीं आएंगे, डिफरेंट आ सकते हैं। आपको ज़्यादा प्रैक्टिस की ज़रूरत है, वो ज़रूर कीजिए, ठीक है। तो अब आपने क्या करना है, आपने करना है वीडियो को लाइक करना, चैनल को सब्सक्राइब अगर अब तक नहीं किया तो प्लीज़ कर दीजिए, और अगर कर दिया तो thank you very much. Share कीजिए अपने दोस्तों से ताकि वो भी इससे फायदा ले सके। कमेंट कीजिए अगर आप कुछ पूछना चाहते हो, कुछ कहना चाहते हो, बेल आइकन के बटन को दबाना मत भूलिएगा, साथ साथ ऑल पर भी क्लिक कर दीजिएगा ताकि आपको लेटेस्ट अपडेट मिलते रहे। तो thank you students for watching your own video. मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में जिसमें हम करें next solution. Always have a great time, bye.